हेलो my YouTube family, जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। आज मैं राधा रानी का श्रृंगार करने जा रही हूँ। आज पुत्रदा एकादशी है, तो आप सभी दोस्तों को पुत्रदा एकादशी की बहुत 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 सारी बधाइयाँ। और साथ में आज लोहड़ी भी है, तो ये आज ग्रीन कलर की ड्रेस में मैं राधा रानी का श्रृंगार करूँगी। ये देख सकते हो आप। सबसे पहले मैं आपको ड्रेस दिखा देती हूँ। ये ग्रीन वुलन वाली वही ड्रेस है जो कि मैंने एक वीडियो में आपको पहले भी दिखाई है, तो आज वो ड्रेस पहनाई है मैंने। आप देख सकते हो कितनी प्यारी लग रही है, बहुत सुंदर ड्रेस है और बहुत अच्छी लग रही है। तो अभी मैं श्रृंगार शुरू करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले कमरबंद लगाऊंगी। ड्रेस पहना दी थी और अब ये लॉन्ग वाला ब्लाउज है ड्रेस के साथ में, लहंगे के साथ में, तो इस पे मैंने कमरबंद लगा दिया है। और अभी सर्दी बहुत हो रही है, बहुत ज़्यादा कड़ाके की ठंड पड़ रही है, तो तबीयत भी थोड़ी सी ऐसी ही है। और अभी आप देख सकते हो कि कमरबंद लगा दिया है मैंने लाडली को। और अब इसके बाद में गले में मैं पहनाऊंगी। तो अभी आप देख सकते हो ये कुंदन वाला सेट गले में पहनाऊंगी। तो ये, ये देखिए, इससे पूरा गला भरा भरा सा भी लगेगा और थोड़ा हैवी सा लुक भी आएगा। इसके साथ में मैं लॉन्ग वाला हार भी डालूंगी, बट अभी पहले मैं ये चोकर सेट की तरह लग रहा है तो ये वाला पहना दूंगी। और वाइट कुंदन में है तो वाइट कलर का जो सेट होता है वो तो हर ड्रेस के साथ मैच हो जाता है। ये देखिए, साथ में मैंने ये जरकन वाला लॉन्ग सेट पहनाना है। तो आप देख सकते हो इस तरह से कुछ इसका लुक आएगा और बहुत अच्छा, बहुत प्यारा लुक आ रहा है सच में। तो इस वाले सेट के साथ में ये लॉन्ग वाला गले में डालूंगी।
ये डालने के बाद में हाथों में कड़े पहनाऊंगी। तो अभी आप देख सकते हो कितना अच्छा लुक आ रहा है, पूरा गला भर गया है। और ये वाले गोल्डन कलर के कड़े पहनाऊंगी। तो ये ड्रेस के साथ भी मैच कर रहे हैं। गोल्डन कलर और ये जरकन वाले सेट सारी ड्रेसों के साथ मैच कर जाते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि नहीं अभी कौन सा सेट पहनाऊँ, कौन से हाथों में कड़े पहनाऊँ। तो इसलिए ज़्यादातर मेरे पास यही वाली ज्वेलरी आपको मिलेगी वाइट स्टोन में। तो साथ में कानों में भी मैंने वाइट स्टोन के ही पहना दिए हैं। और अब मैं हेयर स्टाइल आज कुछ अलग से बनाऊंगी, क्योंकि आज लोहड़ी भी है तो लाडली का थोड़ा सा अलग सा श्रृंगार करने की कोशिश कर रही हूँ मैं। तो ये जो बाल सिंपल वाले डेली में लगा रखे थे, आज उन्हीं से ही हेयर स्टाइल बनाऊंगी, तो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये जो साइड में ब्लर हो रहा था थोड़ा सा, तो ये वाले बाल थोड़े से आधे ले लूँगी मैं हाफ पार्ट में और इसकी चोटी सी बना लूँगी हाफ बालों की। ये देखिए इस तरह से हाफ बालों का मैंने चोटी बना लिया है। और ये एक साइड में राधा रानी को जब मैं लगाऊंगी तो चोटी एक साइड में आगे की ओर कर दूंगी। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ करके इस तरह से बाल लगाऊंगी। और ये जो चोटी गुथी हुई थी इसे इस तरह से आगे कर दूंगी। ये वही वाले सिंपल बाल हैं, कोई अलग से बहुत सारे बाल नहीं मैंने ले रखे हैं, आज उन्हीं से ही हेयर स्टाइल में कर रही हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा मोम लगा के पहले मैं बालों को अच्छे से सेट कर दूँगी। सेट करने के बाद इस तरह से अच्छे से बाल सेट कर दिए हैं और ये जो चोटी बनाई थी इसको इस तरह से आगे कर दूँगी। और अभी थोड़े से बाल इस तरह से यहाँ पे आप किसी भी चीज़ से टक भी कर सकते हो या आप ऐसे ही छोड़ सकते हो चोटी को। और अभी इसके हाफ साइड से थोड़े से बाल लेके मैं हेयर स्टाइल बनाऊंगी। तो अगर आपके पास भी राधा रानी के चोटी नहीं है या हेयर स्टाइल कैसे करें तो उसके लिए आप भी इस तरह से जो ओपन बाल होते हैं उन्हीं से ही हेयर स्टाइल भी कर सकते हो, चोटी भी बना सकते हो। कई तरह से हम यूज कर सकते हैं उन बालों का। तो ये देखिए थोड़े से बाल मैंने साइड से लेके और ऊपर के साइड से घुमा के और फिर पिन अप कर दूँगी। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे पिन इस तरह से करके इस तरह से हाफ बाल मैंने लेके और इसके बाद पिन अप कर दिया है। यहाँ पे पिन करूँगी। और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपको ये हेयर स्टाइल कैसी लगी है। मैं फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ बट फिर भी बहुत अच्छा लुक आ रहा है। मेरे पास बहुत सारे बाल अभी नहीं हैं तरह तरह के, तो मैं उन्हीं बालों से ही हेयर स्टाइल भी आज बना रही हूँ। और ये थोड़े से बाल लेके मैंने साइड में पतली सी चोटी बना के और फिर इसके ऊपर से घुमा के मैंने लगा दी है। तो आप देख सकते हो ये हमारी लाडली की हेयर स्टाइल बन गई है। अच्छी लग रही है ना? आप ज़रूर से बताना। और आप भी इस तरह से राधा रानी के बाल घर पे बना सकते हो। हेयर स्टाइल जैसे भी आपको आती हो आप उस तरह से कर सकते हो। तो मैंने ये साइड से बालों को घुमा के हेयर स्टाइल करी है और ये मांग टीका इसी का बना दिया है जरकन का। तो अभी आप देख सकते हो कितनी सुंदर लग रही है, बहुत प्यारी लग रही है राधा रानी। और सच्ची में बहुत अच्छा वाला वाव वाला लुक आ रहा है हमारी लाडली का।
और आज लोहड़ी है तो आज स्पेशल श्रृंगार भी हमारी लाडली करवा रही हैं। उनको जिस तरह से तैयार होना होता है, वो अपने आप तैयार हो जाती हैं। मुझे तो सच में कुछ भी नहीं आता है, श्रृंगार करना भी नहीं आता है सही से। बट देखो, लाडली को जैसे तैयार होना होता है, वो अपने आप तैयार होती जाती हैं। तो अभी आप देख सकते हो, मैंने बिंदी भी लगा दी है ड्रेस से मैचिंग की। और इसके बाद नोज़ पिन पहनाऊंगी। तो ये देखिए, हमारी लाडली का पूरा श्रृंगार हो गया है। और ये जो मैंने हेयर स्टाइल बनाई है, चोटी वगैरह तो इसमें भी थोड़ा सा अलग से लुक देने की कोशिश करूँगी। तो अगर आपके पास नग वगैरह हैं तो आप वो लगा दीजिए इस चोटी के ऊपर, और या फिर मोती वगैरह से भी आप अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो। तो अभी मैं पहले राधा रानी की चुन्नी सेट करूँगी। तो ये वुलन वाली जो चुन्नी इसी लहंगे के साथ की है, वही वाली चुन्नी टक कर रही हूँ अच्छे से। ये देखिए, इस तरह से चुन्नी उड़ाऊँगी। और सच में बहुत अच्छा श्रृंगार हुआ है, मुझे कुछ भी नहीं आता है, फिर भी लाडली को जिस तरह से तैयार होना होता है वो अपने आप हो ही जाती हैं। तो आप देख सकते हो ये हमारी लाडो कितनी सुंदर तैयार हुई हैं, बहुत अच्छी लग रही हैं। अभी मैं बाद में आपको पूरा लुक दिखाऊंगी, पहले मैं चोटी में थोड़ी सी डेकोरेशन करूंगी। ये देखिए, आप देख सकते हो पल्स से मैं चोटी को सजाऊंगी। तो मोम से मैं इस तरह से ये देखिए आप इस तरह से मैं मोम लगा के और चोटी पे मोती लगाऊंगी। तो अभी आप देख सकते हो कितनी प्यारी लग रही है और बहुत अच्छा लुक आया है। मैंने फर्स्ट टाइम हेयर स्टाइल करी है और उन्हीं सिंपल बालों से ही किया है, कुछ भी अलग से मैंने नहीं लिया है। अभी आप देख सकते हो कि कितनी प्यारी लग रही है और कितनी अच्छी हेयर स्टाइल लग रही है लाडली की। तो इस तरह से आप भी अपने घर में राधा रानी को तैयार कर सकते हो।
और ये हमारी राधा रानी का आज का श्रृंगार है। आपको कैसा लगा है आप ज़रूर से कमेंट करके बताना। और जो लोग चैनल पर नए हैं सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। तो अभी मैं आपको अच्छे से राधा रानी के दर्शन करा देती हूँ। तो ये हमारी लाडली जी का आज का श्रृंगार है, अभी आप देख सकते हो। पुत्रदा एकादशी का और आज लोहड़ी है तो राधा रानी ने आज स्पेशल श्रृंगार करवाया है। लोहड़ी लुक का बहुत अच्छा श्रृंगार हुआ है।